इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे, UKITAS Small Finance Bank के बारे में जिसने के अपने Quarter 1 के Numbers during Market hours पब्लिश कर दियें तो चलिए देखते हैं, UKITAS Small Finance Bank के Numbers कैसे रहें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हैं तो तो चलिए देखते हैं, UKITAS Small Finance Bank के Numbers कैसे रहें तो डीटेल्स आपके सामने हैं और सारे फिगर लैक में इन करोर्स में में बोग डिसक्स करेंगे Q1 की earnings है, 4 की earnings है, then last year quarter 1 का data आपको 3rd row में देखने को मिलेगा पहले बात करते हैं, bank की main income की जो की होती interest earn, यानि कितना interest कमा रही है bank जो की अगर आप देखेंगे, तो last year quarter 1 में जो bank की interest income थी, वो 1253 क्रोड की थी वो जबार 1500 पर आगी, quarterly 14 से 1500 क्रोड पर, तो quarter plus yearly दोनों ही जगे interest वाली income तो काफी अच्छी ग्रोव हुई है, आप सारी incomes को add on करेंगे, तो आएगी total income जो की 1400 से 1700 पर आगी, quarterly 1600 से 17 पर, तो Q1 Q plus Y and Y, दोनों ही जगे income बढ़ी ये company की, expenses की अगर बात करें, खर्चों की तो 1100 से 13 पर आगए yearly और 1310 से 1369 पर quarter on quarter, तो जिस तरीके से income ग्रोव हुई, company के expenses भी quarter plus yearly बढ़ गए, then discuss करते हैं, company को after tax कितना profit हुआ, but उस से पहले discuss करते हैं, provisions जो की 60 करोड से बढ़के 304 पर आगे, quarterly 106 से 304 पर, तो provisioning bank की काफी अच्छी तक बढ़ चुकी quarter और yearly दोनो 217 करोड से इस बार अगर आप देखेंगे, 191 से 25 करोड पर आगे, तो profit में एक काफी बड़ी किरावट हमें देखने को मिल रहे हैं, तो 207 करोड से profit 25 करोड पर आगे, तो इस बार के जो profit है, Equitas Small Finance Bank के वो quarter plus yearly दोनों ही जगे हमें कम देखने को मिल रहे हैं, तो same बिलकु ज रियक्षन है, वो भी हमें market hours के अंदर ही देखने को मिल रहे हैं, तो after effects भी हमें देखने को अल्रेडी मिल चुक्त, market estimate की बात करें, market का जो अनुवान था, वो काफी ज़्यादा था, 186 करोड का, जिसकी वज़य से आपको profit इस पर काफी ज़्यादा कम देखने को मिल रहे, तो market estimate को profit बीट नहीं कर पाए, same reflection देखने को मिलेगा company के EPS में profit कम रहे, तो EPS भी 1.72 से yearly 0.23 पे आगया, quarterly 1.83 से 0.23 पे तो जिस तरीके से profit कम वे, same EPS में भी घिरावट देखने को मिल रहे, net NPA की बात करें, इन रूपीज में तो 325 से 264 पे आगया, quarterly 360 से 264 पे, तो NPA इ देखने को मिल रहे है, quarter yearly दोनों ही जगा, debt equity ratio की बात करें, तो 0.24 से 0.10 पे आगया, quarterly 0.11 से 0.10 पे, तो debt to equity ratio में इस बार कम देखने को मिल रहे है, तो overall दोस्तों इस बार के जो equitas bank के नंबर है कुछ खास नहीं है, due to provisioning इस बार profit में काफियत तक कम देखने को मिल रहे है, और market estimate के साब से भी नहीं है नंबर, market के reaction नहीं की बात करें, तो देख सकते हैं, आप result आने के बाद 3.5% से ज़्यादा की गिरावट हो चुकी है, तो आपको एकविटा से small finance bank की कितने shares है, comment box में बिलकुल बता है, तो मिलते हैं किसी और वीडियो में केसी और update के साथ,